Hello students, welcome all. आज का हमारा टॉपिक है क्लास ट्वेल्थ का Standard Hydrogen Electrode. बच्चों ये टॉपिक Electrochemistry का पार्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो ये पेपर के लिए भी, बोर्ड्स एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको अच्छे से क्लियर होना बहुत ज़रूरी है कि Standard Hydrogen Electrode क्या होता है और इसकी रिक्वायरमेंट क्यों पड़ती है, हम क्यों इसको पढ़ते हैं। तो बच्चों मैं थोड़ा सा आपको पीछे लेके जाता हूँ और मैंने इससे पहले जो वीडियो अपलोड करी थी उसमें आपको ये समझाया था कि जब आप कॉपर एंड जिंक का सिस्टम लेते हो, ओके, अगर आप कॉपर एंड जिंक का एक सिस्टम लेते हो Galvanic Cell का, तो उसमें आपने ये नोटिस किया था कि टोटल पोटेंशियल डिफरेंस जो वो सिस्टम जनरेट करता है वो बच्चों होता है 1.1 वोल्ट। ओके, वो कितना होता है बच्चों, 1.1 वोल्ट। और आपको अगर याद हो तो ये भी समझाने मैंने बताया था आपको कि आप क्या करते हो, इंडिविजुअल हाफ सेल का कैलकुलेट नहीं कर सकते, ये ओवरऑल हमेशा पोटेंशियल ही कैलकुलेट होता है। तो फिर भी अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि कॉपर के हाफ सेल का इंडिविजुअल पोटेंशियल कितना है एंड अगर आप जिंक के हाफ सेल का इंडिविजुअल पोटेंशियल कितना है, तो क्या बोलोगे बच्चों? देखो, एक मैंने यहाँ पे इक्वेशन लिखी हुई है E naught cell, that means standard आपका जो पोटेंशियल है वो होता है cathode minus anode, that means E cathode minus E anode. इसका मतलब क्या है कि कैथोड पे जो हो रहा है, अगर आपको डायग्राम याद हो तो जिंक कॉपर वाले सिस्टम पे जहाँ पे रिडक्शन हो रहा है, जहाँ पे कैथोड है, वहाँ का जो पोटेंशियल है that minus अगर मैं जिंक वाले साइड का डिफ्रेंशिएट कर दूँ तो मेरे को आना चाहिए था 1.1 वोल्ट। और यही मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि मैं कैथोड और एनोड का इंडिविजुअल कैसे निकालूँ। बच्चों उसको निकालने के लिए हम आज ये टॉपिक पढ़ेंगे, that is standard hydrogen electrode. ध्यान से समझना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सपोज मैं ऐसे बात करता हूँ जैसे पेपर में आपको क्वेश्चन आया तो किस तरीके से आप अप्रोच करते हो, एंड then मैं एक्सप्लेन करूंगा पूरा टॉपिक क्या है। तो क्वेश्चन आ सकता है explain standard hydrogen electrode, what is standard hydrogen electrode, उसका यूज़ क्या है, किस तरीके से आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हो। तो मैंने लिस्ट डाउन कर रखी है सारी चीज़ें जो मैं एक एक करके आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहले बच्चों जो इसके अगर मैं डायग्राम देखता हूँ तो डायग्राम से ही पता चलता है कि ये खुद में एक हाफ सेल है, ये खुद में एक हाफ सेल है। और जब आपको बोला जाता है कि बच्चों कॉपर और जिंक का इंडिविजुअली अलग अलग निकालना है, तो आप क्या करोगे, अगर सपोज कॉपर का निकालना है तो हाफ सेल को कनेक्ट कर दोगे इस वाले हाफ सेल से और फिर आप उसका पोटेंशियल निकालोगे। फिर अगर जिंक का निकालना है तो आप जिंक वाले हाफ को इसके साथ अटैच कर दोगे। That means standard hydrogen electrode itself is a half cell. Okay, सबसे पहला पॉइंट ये क्लियर होना चाहिए। अच्छा, दूसरी चीज़ मैंने बच्चों लास्ट वीडियो में आपको ये भी समझाया था पोटेंशियल एंड पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है। ओके, आगे बढ़ने से पहले मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं कि अगर आपसे पूछा जाए कि माउंट एवरेस्ट की हाइट क्या है ओके, तो आप सबको आंसर पता होगा, दैट इज 8848 मीटर, 8848 मीटर, 8.8 किलोमीटर, लगभग 9 किलोमीटर के आसपास की हाइट है। तो अगर सपोज क्वेश्चन बच्चों, अगर आपको कभी मौका मिला एवरेस्ट पे चढ़ने का और आप नेपाल पहुंच गए उसके बेस कैंप के पास, तो क्या जब बेस कैंप के पास खड़े होगे तो आप ऊपर 9 किलोमीटर देखोगे, 8.8 किलोमीटर, तब आपको माउंट एवरेस्ट की चोटी दिखाई देगी क्या? तो आंसर है नहीं। बेस कैंप से माउंट एवरेस्ट की हाइट 8 किलोमीटर नहीं है। जो 8 किलोमीटर की हाइट है, 8.8 किलोमीटर की हाइट है, वो समुद्र के लेवल से है। आप समझ रहे हो? अगर मैं दिल्ली में ये वीडियो बना रहा हूँ तो दिल्ली के रिस्पेक्ट में भी हाइट ऑफ माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर नहीं हो सकती। वो किसके रिस्पेक्ट में है? वो समुद्र के रिस्पेक्ट में है। दैट मीन्स किसी भी चीज़ को निकालने के लिए, ओके, अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे आप लंबे हो या छोटे हो, तो आप क्वेश्चन ऑब्वियसली पूछोगे दूसरे से कि किसके रिस्पेक्ट में बात कर रहे हो, हाँ या ना? किसी के रिस्पेक्ट में मैं लंबा हो सकता हूँ, किसी के रिस्पेक्ट में मैं छोटा हो सकता हूँ। तो इसका <coughs> सॉरी, इसका मतलब क्या है कि जो हाइट होती है, जो हाइट होती है वो हमेशा रेफरेंस में होती है। वो किस में होती है बच्चों? रेफरेंस में होती है। इसी तरीके से जब आप पोटेंशियल भी कैलकुलेट करते हो तो पोटेंशियल भी रेफरेंस में कैलकुलेट किया जाता है, किसी के रेफरेंस में दूसरा। अब आपके पास पहले जो हमने पढ़ा था उसमें जिंक एंड कॉपर वाला सिस्टम था, दोनों का डिफरेंस निकाल सकता हूँ, लेकिन मैं दोनों का डिफरेंस अगर एक वोल्ट है सपोज, तो आठ और नौ का भी डिफरेंस एक वोल्ट होता है, दस और नौ का भी डिफरेंस एक वोल्ट होता है, हाँ या ना? तो इंडिविजुअल कितना, ये कैसे कैलकुलेट होगा? यही कैलकुलेट करने के लिए हम क्या पढ़ रहे हैं, Standard Hydrogen Electrode. तो सबसे पहला पॉइंट जो मैंने आपको क्लियर किया कि standard hydrogen electrode itself is a half cell, वो खुद में एक हाफ सेल होता है। अब अगर मैं बात करूं तो सबसे पहली चीज़ क्या होती है कि इसमें बच्चों प्लेटिनम इलेक्ट्रोड होता है। जो सेंटर में इलेक्ट्रोड है वो किसका होता है, प्लेटिनम इलेक्ट्रोड होता है। और यहाँ पे बच्चों आप क्या करते हो, हाइड्रोजन गैस को बबल करते रहते हो इसके अंदर, हाइड्रोजन गैस को इसके अंदर बबल करते रहते हो कंसंट्रेशन को मेंटेन करने के लिए। कंसंट्रेशन कितना होना चाहिए, एक मोलर। यहाँ पे आप हर चीज़ को standard, standard that means standard way में मेंटेन करके रखते हो, कंसंट्रेशन यूनिटी होनी चाहिए। इसीलिए इसकी हेल्प से जो आप कैलकुलेट करते हो पोटेंशियल, उसको क्या बोलते हो, standard, standard cell poten-, standard electrode potential बोलते हो उसके लिए। दैट मीन्स जो ई नॉट यहाँ पे बोलते हो, यहाँ पे ई सेल के ऊपर एक नॉट लगा देते हो, दैट मीन्स स्टैंडर्ड, आप स्टैंडर्ड कंडीशन की बात कर रहे हो। तो सबसे पहली चीज़ तो ये होगी बच्चों। तो अगर आपसे डेफिनेशन पूछा जाए तो सबसे पहले बोलोगे कि it is a half cell जहां पे प्लेटिनम इलेक्ट्रोड होता है, आपके पास प्लेटिनम इलेक्ट्रोड होता है कोटेड विद प्लेटिनम ब्लैक। उस पर कोटिंग किसकी होती है, जो आउटर कोटिंग है उसमें प्लेटिनम ब्लैक की कोटिंग होती है बच्चों। उसके बाद इसमें क्या करते हैं, प्योर हाइड्रोजन को बबल करते रहते हैं, यहाँ से हमेशा प्योर हाइड्रोजन को बबल करते रहते हैं एट वन बार प्रेशर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एट वन बार प्रेशर। आप हमेशा इसके अंदर कंसंट्रेशन को मेंटेन करके रखते हो, और कंसंट्रेशन कितना होता है, one molar, one molar H plus ion concentration हमेशा रहना चाहिए, तभी उसको आप क्या बोलते हो, Standard Hydrogen Electrode. तो बच्चों क्या क्या पॉइंट क्लियर हुआ?
कि प्लेटिनम इलेक्ट्रोड होता है, इसको आप किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हो। यहाँ पे इक्वेशन क्या बनती है, H two gas break होता है H plus में, तो that means platinum electrode की प्रेजेंस में ये पर्टिकुलर रिएक्शन हो रहा है। अच्छा, उसके बाद ये एक हाफ सेल होता है, हाफ सेल में प्लेटिनम इलेक्ट्रोड, प्लेटिनम इलेक्ट्रोड और प्लेटिनम ब्लैक से वो कोटेड होता है। दूसरी तीसरी चीज़ हो गई कि हमेशा इसमें प्योर हाइड्रोजन को बबल किया जाता है मेंटेन करने के लिए कंसंट्रेशन को। Concentration is maintained at unity. आप कंसंट्रेशन को हमेशा मेंटेन करके रखते हो यूनिटी पे, यूनिटी का मतलब वन। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसका पोटेंशियल खुद में ज़ीरो होता है। ओके, इसका पोटेंशियल ज़ीरो होता है। तो अब आपको एक रेफरेंस मिल गया ना कि हाँ ये अगर ज़ीरो है तो इससे ऊपर या नीचे वाले को positive Negative बोल के मैं दूसरे का कैलकुलेट कर लूँगा। समझ में आई बात? तो एक बार फिर से मैं बच्चों रिपीट करता हूँ, Standard Hydrogen Electrode खुद में एक हाफ सेल होता है, प्लेटिनम इलेक्ट्रोड होता है, उसमें आप हाइड्रोजन गैस बबल करते हो कंसंट्रेशन मेंटेन करने के लिए। कंसंट्रेशन हमेशा one molar H plus ion होना चाहिए सिस्टम के अंदर। ओके, तो ये सारी चीज़ें, उसका अपना पोटेंशियल ज़ीरो होता है, that means zero volt उसका पोटेंशियल होता है। नाउ अब आपको डायग्राम समझ आया, ये बबल्स बने हुए हैं बच्चों, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। ओके, एंड ये एक हाफ सेल है, जिसका भी आपको standard potential निकालना, आप उस हाफ सेल को दूसरी साइड लगा दो। अभी तक हमने किसकी बात करी है, कॉपर और जिंक की। तो आप वहाँ पे जो कॉपर और जिंक को साथ में रखते थे और फिर आपको 1.1 वोल्ट, अभी क्या करना उसको अलग कर देना, कॉपर अलग जिंक अलग। कॉपर को लगा दोगे तो कॉपर का पता चल जाएगा, जिंक को लगा दोगे जिंक का पता चल जाएगा। तो ये पर्पस है आपका Standard Hydrogen Electrode का। तो अभी आपको डायग्राम एक्सप्लेन हुआ, डायग्राम आपको समझ है, और मेन जो पॉइंट्स है जो आपको पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बुलेट पॉइंट्स में लिखा, आपने इसको एक्सप्लेन करके लिखना है, ठीक है, वर्ड्स में सेम चीज़ को। तो ये सारी चीज़ हो गई। नाउ अब क्वेश्चन ये है कि हम कैसे कैलकुलेट करते हैं कि क्या पोटेंशियल है। तो देखो बच्चों, मैंने आपके इजी आपको इजी बनाने के लिए मैंने लिख दिया कि ई not cell, not यहाँ पे स्टैंडर्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो that means E cell equals to E cathode minus E anode. ये तो मैं पढ़ चुका हूँ। That means cathode पे जो रिएक्शन होता है, जो पोटेंशियल है, माइनस एनोड पे जो पोटेंशियल है, उसके डिफरेंस को आप सेल पोटेंशियल बोलते हो। अब क्या होता है बच्चों, जब आप कॉपर वाले हाफ सेल को कॉपर वाले हाफ सेल को साइड में लगा देते हो तो आप नोटिस करते हो कि जो डिफरेंस होता है वोल्ट मीटर वो देता है plus zero point three four volt का, ठीक है, plus zero point three four volt का। और अगर जिंक वाले सिस्टम को लगा देते हो दूसरी साइड, तो जो डिफरेंस मिलेगा आपको वो मिलेगा 0.76 वोल्ट का। ये 0.76 वोल्ट किसके रिस्पेक्ट में है? जीरो के। That means zero से इतना ज़्यादा और जीरो से इतना कम। समझ में आई बात? अगर मैं हाइड्रोजन को सेंटर में रख लूँ, हाइड्रोजन को रेफरेंस मान लूँ, तो हर चीज़ किस तरीके से नापी जा रही है, हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में कौन कितना ज़्यादा और हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में कौन कितना कम। ये ज़्यादा कम प्लस माइनस क्या है, इसका मतलब मैं बताता हूँ। देखो कभी भी बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन काफ़ी सारे आते हैं, एक्सरसाइज के अंदर काफ़ी सारे क्वेश्चन है इससे लेके कि अगर आपका standard potential positive है तो क्या मतलब होता है, standard potential Negative है तो क्या मतलब होता है। तो जैसा बच्चों हमने देखा कि जो पोटेंशियल है वो किसके रिस्पेक्ट में आप कर रहे हो, हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में, उसका जीरो मान रखा है आपने। तो इसका मतलब होता है कि अगर कॉपर वाले सिस्टम के लिए ये positive 0.34 वोल्ट है, उसका मतलब होता है कि जो कॉपर टू प्लस है ना वो ईजिली रिड्यूस हो जाएगा in comparison to H plus. अगर आपके पास H plus भी है और आपके पास सी यू प्लस भी है तो ईजिली रिड्यूस जल्दी कौन होगा, C U two plus. That means अगर किसी भी चीज़ का standard potential, standard potential का मतलब क्या, आप एक स्पीसीज को लेके आए और उसको hydrogen, that means standard hydrogen electrode के साथ उसके हाफ सेल को और Standard Hydrogen Electrode जो खुद एक हाफ सेल है उसको जोड़ के देखते हो और आपको पता चलता है कि उस स्पीसीज का जो पोटेंशियल है वो positive आता है। तो इसका सिंपल मतलब क्या है कि अगर उसका पोटेंशियल positive है, इसका मतलब वो जो चीज़ है वो ईजिली रिड्यूस हो जाती है हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में, हाइड्रोजन के कंपैरिजन में ज़्यादा ईजिली रिड्यूस हो जाती है। दैट मीन्स हाइड्रोजन उसको रिड्यूस नहीं कर पाएगा। समझ रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निकल टर्म है कि आपका जो वो स्पीसीज है वो जल्दी रिड्यूस हो जाएगा हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में। इसका मतलब क्या, अगर हाइड्रोजन से जल्दी रिड्यूस हो गया तो हाइड्रोजन उसको रिड्यूस नहीं कर पाएगा। वीडियो के एंड में मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इसके बेसिस पे पूछता हूँ, और जस्ट जैसा कि मैंने ये बताया उसी के ऑपोजिट क्या हो जाएगा बच्चों कि अगर वो positive का Negative है तो उल्टी चीज हो जाएगी कि H plus ion easily oxidizes, ठीक है, उसको जस्ट मैंने रिवर्स कर दिया positive को Negative करने के लिए, अभी ऑक्सीडेशन की जगह मैं रिडक्शन यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे क्या हो रहा था, positive का मतलब क्या था कि वो चीज़ आसानी से रिड्यूस हो जाती थी। अब क्या मतलब है कि H प्लस आसानी से उसको ऑक्सीडाइज कर देगा अगर किसी चीज़ का positive है। समझ में आई बात? तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें, प्लस माइनस का सिग्निफिकेंस क्या है ये याद रखना क्वेश्चन करने के लिए। तो मैं आपको इजी करने के लिए बता देता हूं कि अगर किसी का standard potential positive है, अगर एक का प्लस वन है और दूसरे का प्लस टू है, तो प्लस वन और प्लस टू में क्या डिफरेंस होगा कि आपका जितना ज़्यादा वो प्लस में होगा वो उतना ज़्यादा मोर पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों समझना कि अगर आपके पास दो स्पीसीज है जिसका आपने पोटेंशियल, standard potential आप किसके रिस्पेक्ट में निकाल रहे हो, किसके रिस्पेक्ट में, Standard Hydrogen Electrode के रिस्पेक्ट में। तो अगर किसी चीज़ का दो स्पीसीज ले आए आप एक्स और वाई, X के रिस्पेक्ट में Y का पोटेंशियल, standard potential ज़्यादा positive है, तो आप बोलोगे कि जो Y है वो मोर पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। और सिमिलरली बच्चों अगर वो Negative हो गया, जितना ज़्यादा Negative हो गया वो उतना पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट है। बच्चों ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि केमिस्ट्री में जो रिएक्शंस होते हैं वो बहुत हद तक इसी चीज़ पे डिपेंडेंट होते हैं कि कौन किसको ऑक्सीडाइज कर सकता है, कौन किसको रिड्यूस कर पाता है। और अगर आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी और थोड़े बहुत आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है, इसके आप क्वेश्चन समझते हो इसको, तो बड़ी आसानी से आप प्रिडिक्ट कर पाओगे कि कौन सा रिएक्शन पॉसिबल होता है, कौन सा रिएक्शन पॉसिबल नहीं होता, अगर होता है तो क्यों पॉसिबल होता, नहीं होता तो क्यों नहीं होता। इसी बेसिस पे मैंने बच्चों आपको बोला था कि जो ये कॉपर वाली चीज़ है इस पर मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा। एक क्वेश्चन ये है, बहुत सिंपल है क्वेश्चन बच्चों, मैं साथ के साथ आंसर भी बताऊंगा, लेकिन वीडियो पॉज करके दो मिनट सोचना जरूर इसके बारे में। है क्या कि अगर मैं कॉपर को HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डालता हूं तो क्या होगा? ये क्वेश्चन है कि कॉपर को मैं HCl में डालता हूं तो क्या होगा। वीडियो को पॉज करो और सोचो क्या होगा। बिल्कुल इसी के कॉन्सेप्ट के बेसिस पे है। तो I hope बच्चों आपने पॉज करके सोचा होगा वीडियो क्या है, इसका आंसर क्या हो सकता है। ओके, सिंपल आंसर है, कोई रिएक्शन नहीं होगा। अब आपको अगर समझ आ गया तो वेल एंड गुड, अगर नहीं समझ आया तो मैं आपके लिए एक्सप्लेन कर देता हूं। देखो बच्चों, आपने कॉपर को क्या किया, HCl में डाला है। अब सिंपल सी चीज़ है, जो H प्लस है यहाँ पे दिख रहा है कि कॉपर इजीली रिड्यूस हो जाता है हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में। इसका मतलब क्या, हाइड्रोजन उसको रिड्यूस नहीं कर पाएगा। अब HCl के अंदर H प्लस और Cl माइनस है, H प्लस उसको रिड्यूस कर नहीं पा रहा, तो कॉपर तो एज इट इज अपने स्टेट में ही रह जाएगा ना, तो इसलिए वो रिएक्ट नहीं करेगा बच्चों। आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर बच्चों आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिए। बच्चों मैं डिस्क्रिप्शन में इस चैप्टर के बाकी लिंक्स को भी डाल दूंगा, मैंने प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया, वहाँ पे आप जाके पूरे चैप्टर के आप देख सकते हो, ऑर्डर में किस ऑर्डर में वीडियो अपलोड हुई है आप वहाँ पे पढ़ सकते हो। और मैंने एक टेलीग्राम पे ग्रुप बनाया है, उसका भी लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा बच्चों। वहाँ पे मैं नोटिफिकेशन डालता रहूँ, वहाँ पे मैं अपलोड करता रहूँगा कि कब कब मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, क्या सारी चीज़ें। आप वहाँ पे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो, वहाँ पे क्वेश्चन मैं डालता हूँ, वहाँ पे आप आंसर दे सकते हो। तो आई होप बच्चों आपको ये सारी चीज़ें पसंद आई होगी। Till then take care, bye bye.